ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की ऑनलाइन स्टडी में आपका हार्दिक स्वागत है। आप इस वीडियो में जानने वाले हैं कि समूह में रहने से या झुंड में रहने से क्या फ़ायदे होते हैं और क्या नुकसान, और कौन-कौन से एनिमल्स हर्ड या झुंड में रहते हैं। आपने इससे पहले पार्ट वन और पार्ट टू की वीडियो में हाथियों या एलिफेंट्स के डेली रूटीन या दिनचर्या के बारे में जाना है। आप जानते हैं हाथी झुंड में रहते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। आप तैयार हैं? फोर्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास के पेज नंबर 25 को ओपन करें और इस वीडियो के साथ-साथ आप इस टॉपिक को अपनी बुक पर देखें ताकि आपकी आंखों पर कम स्ट्रेस पड़े। Nandu did things that he like to do. Nandu वो सब करता था जो उसे पसंद था। तो नंदू कौन है? आपको याद है ना? एक छोटा हाथी। तो नन्दू हाथी वो सब चीज़ें करता जो जो उसे पसंद थी। If you could spend a whole day with your friends, what all would you do? यदि तुम्हें अपने दोस्तों के साथ घूमने के लिए पूरा एक दिन मिले तो तुम उस दिन क्या-क्या करोगे? तो क्या आप बता सकते हैं कि आप अगर दोस्तों के साथ सारा दिन रहें तो फिर क्या-क्या करेंगे? सोचो जरा। आप अपने दोस्तों के साथ खूब मस्ती करेंगे जैसे नन्दू हाथी करता है। आप नाचेंगे, गाएंगे और बहुत अलग-अलग चीज़ें खाएंगे जैसे आइसक्रीम। तो आप क्या-क्या करेंगे, आपको ये लिखना है। Find out and write which other animals live in herds. पता करो और लिखो कौन-कौन से जानवर झुंड में रहते हैं। एलिफेंट्स या हाथियों की तरह और भी बहुत सारे जानवर झुंड या समूह में रहते हैं, जैसा कि जेबराज, हॉर्सेस यानी घोड़े, डियर यानी हिरन, शिप यानी भेड़ें। Do you also live in a group? Do you like to live together like that? Why would you like और not like to live in a group? क्या तुम भी समूह में रहते हो? तुम्हें समूह में रहना कैसा लगता है? तुम्हारे हिसाब से समूह में रहने के फ़ायदे और नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं?
Why I would like और why I would not like. आपको ग्रुप में रहना क्यों पसंद होगा, उसके क्या फ़ायदे होंगे। ये एक साइड लिखना है और दूसरी साइड लिखना है कि आपको ग्रुप में रहना क्यों पसंद नहीं है या ग्रुप में रहने के क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। तो आप सोचकर बताएँ कि क्या आप ग्रुप में रहते हैं? हाँ, आप भी स्कूल में अपने क्लासमेट्स या दोस्तों के साथ ग्रुप में रहते हैं और घर में अपनी फैमिली में भी आप एक समूह या ग्रुप में ही रहते हैं। तो उसके गुड या बैड पॉइंट्स क्या होंगे? गुड पॉइंट्स मतलब ग्रुप में रहने के फ़ायदे और बैड पॉइंट्स मतलब ग्रुप में रहने के नुकसान। तो फ़ायदे हैं, we can help each other in different task. अलग-अलग कार्यों के लिए हम एक दूसरे की मदद कर सकते हैं यदि ग्रुप में रहें। और क्या गुड पॉइंट या फ़ायदा होगा? हम अपने साथ रहने वाले लोगों के साथ अपनी फीलिंग्स या भावनाओं को शेयर कर पाएंगे और हम एक साथ रहकर रहने का जो खर्चा होता है वो भी चीज़ों को शेयर करके कम कर सकते हैं और ग्रुप में रहते हुए आप ज़्यादा सेफ्टी महसूस करोगे। तो ये कुछ फ़ायदे हैं ग्रुप में रहने के। अब कुछ ऐसे नुकसान जो आपको ग्रुप में रहने से लगते हैं उनके बारे में भी बात करते हैं। There is less और नो प्राइवेसी। ग्रुप में प्राइवेसी बहुत कम होती है या ना के बराबर होती है। प्राइवेसी का मतलब है एकांत की स्थिति या अकेले शांत रहने की स्थिति। We have to adjust ourselves according to others. हमें बहुत बार अपने आप को दूसरों के अनुसार एडजस्ट करना पड़ता है। It can lead to fights over small things. और ये छोटी-छोटी चीज़ों के लिए झगड़े का कारण भी बनता है। Food and space is required for each member of the group. समूह के हर सदस्य को भोजन और रहने की जगह की ज़रूरत होगी। तो अभी आपने ग्रुप या समूह में रहने के कुछ फायदे और नुकसानों के बारे में जाना। आप इसके अतिरिक्त भी अपने बड़ों से बात करके ये जान सकते हैं। How do elephants feel when they kept in chains? Discuss and share your feelings. हाथी को चैन से बंधे होने पर कैसा महसूस होता होगा? अपनी भावना बताएं तथा चर्चा करें। कुछ जानवरों को रस्सी से बांधते हैं और हाथी को किससे बांधते हैं? चैन से। तो हाथी को चैन से बंधे होने पर कैसा महसूस होगा, आपको ये सोचना है, या फिर आप अपने बड़ों से भी इस बारे में चर्चा कर सकते हैं। अगर हम सोचें तो किसी को भी चैन से या फिर रस्सी से भी बंधना अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि हर कोई फ्री घूमना चाहता है, स्वतंत्र रहना चाहता है, कोई भी बंध कर नहीं रहना चाहेगा। तो हाथी को चैन से बंधने पर अच्छा नहीं लगेगा। Have you ever taken a ride on an elephant? How did it feel? क्या तुमने कभी हाथी पर सवारी की है? कैसा लगा? यदि आप में से किसी ने हाथी पर सवारी की होगी तो आपको अच्छा लगा होगा। Which animals have you sat on? Write their names. तुम कौन-कौन से जानवरों पर बैठे हो, उनके नाम लिखो। तो फिर आपको ये बात लिखनी है अपनी कॉपी पर कि आप किन-किन जानवरों पर बैठे हैं, उनके नाम लिखने हैं आपको। जैसे घुड़सवारी या फिर याक पर, इनमें से या कोई और किसी एनिमल की अगर आपने सवारी की है तो आप बताएंगे। You must have seen many animals around you in books, in movies, some may be alone, some in groups. Find out more about any one of these animals and write about it. तुमने अपने आसपास फिल्मों या किताबों में कई जानवरों को देखा होगा। अकेले और झुंड में देखे गए जानवरों में से किसी एक के बारे में पता करके कुछ बातें लिखो। आपने बहुत सारे एनिमल्स या जानवर देखे हैं तो आपको किसी एक के बारे में पता करके लिखना है। आपको उस जानवर का नाम लिखना है और वो दिखने में कैसा है वो लिखेंगे, और क्या वो अकेला रहता है या फिर किसी झुंड में रहता है उसके बारे में आप लिखेंगे। उसके डेली रूटीन या दिनचर्या के बारे में भी आप लिखें। आपने अभी तक इस वीडियो में जाना कि जब जानवर झुंड में रहते हैं तब वो खूब मस्ती करते हैं, और आप भी जब अपने दोस्तों के साथ होते हैं तो फिर बहुत सारी मस्ती करते होंगे। आपने हर्ड या झुंड में रहने वाले कुछ जानवरों के नाम भी जाने, जैसा कि जेबरा, भेड़, हिरन, घोड़े ये सब झुंड में ही रहते हैं। झुंड में रहने के फ़ायदे और नुकसानों के बारे में भी आपने डिटेल में जाना। आपने इस वीडियो में जो जो सीखा है उसे अपनी कॉपी पर सुंदर करके नोट करें और उसकी एक सुंदर सी फ़ोटो खींचकर व्हाट्सएप ग्रुप में अपने क्लास टीचर को सेंड करें। पार्ट थ्री की वीडियो में इतना ही। अगली जानकारी आपको पार्ट फोर में दी जाएगी। Have a nice day.